पिछले episode का सवाल था, जुमे के दिन गुसल करना क्या है? आपके ऑप्शन थे ए फ़र्ज़, बी वाजिब, सी सुन्नत, डी मुस्तहब। और सही जवाब है सी सुन्नत। जुमे के दिन गुसल करना सुन्नत है। और इस सवाल का सबसे पहले सही जवाब जिसने दिया है उसका नाम है शकील अहमद। बहुत बहुत शुक्रिया शकील अहमद, आपने बिल्कुल सही जवाब दिया है। अल्लाह आपके इल्म में मज़ीद तरक्की अता फ़रमाए। कुरान शरीफ की सबसे पहली सूरत कौन सी नाजिल हुई? आपके ऑप्शन हैं ए सूरह यासीन, बी सूरह रहमान, सी सूरह अलक, डी सूरह इखलास। अब आपका वक्त शुरू होता है। सही जवाब है सी सूरह अलक। मक्का मुअज़्ज़मा में एक पहाड़ है जिसका नाम हिरा है। उसमें एक गार था। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस गार में अल्लाह की इबादत करने के लिए तशरीफ़ ले जाते थे और कई कई रोज़ तक उसमें रहते थे। जब खाना ख़त्म हो जाता था तो मकान पर तशरीफ़ लाकर फिर कई रोज़ का सामान ले जाते और तन्हाई में अल्लाह की इबादत करते रहते थे। उसी गार हिरा में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और आपके सामने ज़ाहिर होकर आपसे फ़रमाया, इक़रा, पढ़िए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फ़रमाया कि मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ। इसी तरह तीन बार हुआ। फिर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने ये आयतें पढ़ी, इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक, खलक़ल इंसान मिन अलक, इक़रा व रब्बुकल अकरम, अल्लज़ी अल्लम बिल कलम, अल्लमल इंसान मा लम यअलम। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उनसे सुनकर पढ़ ली। बस ये आयतें कुरान मजीद में सबसे पहले हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई। इक़रा ये लफ्ज़ सूरह अलक का पहला लफ्ज़ है।
हर रकात में एक सजदा फ़र्ज़ है या दोनों? आपके ऑप्शन हैं ए दोनों, बी एक, सी एक भी नहीं, डी मालूम नहीं। अब आपका वक्त शुरू होता है। सही जवाब है ए दोनों। हर रकात में दोनों सजदे फ़र्ज़ हैं और अगर एक सजदा किया और दूसरा सजदा करना भूल गए तो नमाज लौटानी होगी और सजदा सहव से नमाज दुरुस्त भी न होगी। और अगर गलती से तीन सजदे कर लिए तो फिर सजदा सहव कर लेने से नमाज दुरुस्त हो जाएगी, नमाज को लौटाने की ज़रूरत नहीं है। कोई शख्स नमाज में ज़बान से अल्फाज न कहे, सिर्फ ख़याल में पढ़े तो नमाज होगी या नहीं? आपके ऑप्शन हैं ए हो जाएगी, बी नहीं होगी, सी मकरूह होगी, डी मालूम नहीं। अब आपका वक्त शुरू होता है। सही जवाब है बी नहीं होगी। सिर्फ ख़याल में पढ़ने से नमाज न होगी बल्कि ज़बान से पढ़ना भी ज़रूरी है। नमाज में इतनी ज़ोर से पढ़ना ज़रूरी है कि अपने कान में आवाज़ चली जाए, लेकिन बराबर में खड़े होने वाले शख्स को आवाज़ सुनाई न दे। अब आ गया है आपके कमेंट करने का वक्त। देखते हैं कितने लोग इस सवाल का सही जवाब देते हैं। जो इस सवाल का सबसे पहले सही जवाब देगा उसका नाम अगले episode में आ जाएगा। सवाल है, किस नबी ने अपने बेटे की गर्दन पर छुरी चलाई थी? आपके ऑप्शन हैं ए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, बी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, सी हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम, डी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। इस सवाल का सही जवाब देना है आज शाम साढ़े सात बजे। इनमें से कितने सवालों के जवाब आपने दुरुस्त दिए हैं कमेंट करके ज़रूर बताएं। दुआओं में याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।